फैसला यह है कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना जो है, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत पिछले तीन महीने अप्रैल, मई और जून में इक्यासी करोड़ लोगों को प्रति व्यक्ति हर महीने पाँच किलो अनाज, चावल या गेहूं, और एक परिवार को एक किलो दाल, ये पिछले तीन महीने में लगातार फ्री मिला। जो दो रुपये और तीन रुपये में अनाज मिलता है वो मिलता ही रहा कंसेशनल रेट में, लेकिन ये मुफ्त मिला। और इसका मतलब तीन महीने में हर प्रति व्यक्ति पंद्रह किलो अनाज और तीन किलो परिवार को दाल, ये पिछले तीन महीने में मिला। प्रधानमंत्री जी ने घोषणा की कि इसका विस्तार करेंगे। आज उसको अमली जामा पहनाया है मंत्रिमंडल ने। जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, पाँच महीने अब ये योजना चालू रहेगी, जिसमें पाँच किलो प्रति व्यक्ति इक्यासी करोड़ लोगों को पाँच किलो प्रति व्यक्ति मुफ्त अनाज मिलेगा और पाँच किलो पाँच महीने में पकड़ेंगे तो पाँच किलो चना मिलेगा और पच्चीस किलो अनाज मिलेगा। पच्चीस किलो अनाज प्रति व्यक्ति मिलेगा, पाँच किलो चना एक परिवार को मिलेगा। ये इसके लिए पहले जो तीन महीने का काम हुआ, इसके लिए एक सौ बीस लाख टन, एक करोड़ बीस लाख टन इतना ये अनाज दिया गया। अब जो बड़ी पाँच महीने की योजना है तो दो सौ तीन लक्ष टन, यानी दो करोड़ तीन लक्ष तीन थ्री लाख टन्स इतना अनाज दिया जाएगा। और दाल पहले चार चार लाख साठ हजार टन दी गई, अब नौ लाख सत्तर हजार टन चना दिया जाएगा। इस योजना का खर्चा एक लाख उनचास हजार करोड़ रुपए है और ये पहली दफा ऐसी योजना आज़ादी के बाद हो रही है कि आठ महीने इक्यासी करोड़ लोगों को मुफ्त राशन मिल रहा है।
इतनी बड़ी योजना दुनिया में किसी भी देश की नहीं, और ये योजना बेहद लोकप्रिय हुई क्योंकि जितना गया इसमें गरीब वर्ग भी है, निम्न मध्यम वर्ग है, रोजंदारी पर काम करने वाले लोग हैं, स्वयं रोजगार जिनका है वो सब लोग हैं, तो ऐसे सभी लोगों को ये लाभ मिला है। और जो प्रवासी मजदूर है, प्रवासी मजदूरों को भी, क्योंकि उनके राशन कार्ड उनके पास नहीं होते या वो अपने घर से, फैमिली से दूर है, तो उनके लिए भी पाँच पाँच किलो अनाज का अनाज का घोषणा किया था और इसमें चौसठ लाख टन इतना अनाज दिया गया, आठ लाख मीट्रिक टन दिया गया और ये अगस्त तक अब मिलता रहेगा। जिनको नहीं मिला है या जो लोग वापस आए उनको ये अगस्त तक मिलता रहेगा। So friends, in a biggest scheme of helping the needy, Prime Minister announced this Garib Kalyan Anna Yojana, and in this scheme eighty-one crore people are given free ration for eight months now, from April to November. It was never done, unprecedented, and it cost Exchequer one lakh forty-nine thousand crore rupees, and in which every month each person got five crore, five kilo of food grain, and also every family received one kilogram of dal, and now it will receive one kilogram of chana. And even the migrant laborers were also included at the latter stage, and they have also got ration, free ration. Now those who have returned will also continue to get, because where they are now, they are already getting free ration. If they return and come, they will also get free ration. दूसरे एक महत्वपूर्ण निर्णय में जो उज्ज्वला के गैस लेने वाली सात करोड़ चालीस लाख महिलाएं हैं। उन सात लाख चालीस करोड़ लोगों को तीन सिलेंडर फ्री देने का ऐलान किया था। लेकिन आपको पता है हर महीने एक सिलेंडर सबको लगता ही है, ऐसा नहीं, इसलिए पहला सिलेंडर तुरंत लोगों ने लिया, अनेक लोगों ने दूसरा भी लिया, लेकिन तीसरा तुरंत तीन महीने का पीरियड में नहीं लगा है। तो अब सितंबर के अंत तक ये तीन सिलेंडर जो जून में ख़त्म होने वाले थे उसके जगह वो सितंबर तक उसको अवधि बढ़ा दी गई है ताकि उनको मिले। इसके लिए तेरह हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए खर्च आएगा। सरकार ने और एक कार्यक्रम किया था, उसका भी विस्तार किया है कि जो छोटे व्यवसाय है, जहां सौ लोग हैं, सौ से भी कम लोग हैं, और जिनके पास उसमें से नब्बे फीसदी लोग पंद्रह हजार से कम तनख्वाह वाले हैं, ऐसे कर्मचारियों की हर महीने जो बारह परसेंट प्रोविडेंट फंड जाता है वो सरकार ने भरा, मजदूरों का भी, कर्मचारियों का भी और मालिक का भी। तो ऐसे तीन लाख सड़सठ हजार उद्योगों को, एस्टेब्लिशमेंट्स को इसका फायदा हुआ और बहत्तर लाख लोगों को इसका फायदा हुआ। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है। इसके लिए चार हजार सात सौ साठ करोड़ पहले हुए, वो मार्च अप्रैल मई में हुआ, और अब जून जुलाई अगस्त और तीन महीने इसका फायदा लोगों को और छोटे एस्टेब्लिशमेंट्स को मिलता रहेगा, जहां सौ से लोग कम है। पंद्रह हजार तक की जिसको तनख्वाह है उसका प्रोविडेंट फंड सरकार भरेगी और उसके एवज में मालिक का भी हिस्सा अंशदान सरकार ही करेगी। तो मजदूरों के हितों में उनके हाथ में बारह फीसदी तनख्वाह ज़्यादा आया और मालिक के भी बारह परसेंट बचे, तो इसका फायदा हुआ है। एक चौथे निर्णय के अनुसार प्रधानमंत्री आवास योजना में जैसे आपको पता है, शहरों में कुछ घर बन के तैयार है अन्य योजनाओं में। एक सौ सात शहरों में एक लाख आठ हजार छोटे मकान यानी वन बेडरूम किचन, इतने फ्लैट्स तैयार है। इन फ्लैट्स को प्रवासी मजदूरों को किराए पर देने का फैसला किया है और अभी एक लाख आठ हजार तैयार है एक सौ सात शहरों में, यानी एवरेज पकड़ोगे तो एक एक हजार हर शहर में है। वहां की कॉरपोरेशन किराए पर देगी और दूसरा भी उसका हिस्सा है कि किसी की व्यक्तिगत जमीन है या कॉरपोरेशन अपनी जमीन पर कुछ करना चाहता है, सरकार अपनी जमीन पर करना चाहती है, तो यह आवास योजना चलेगी और उसके लिए पचास फीसदी एफ एस I या एफ I R कहते हैं अलग अलग शहरों में, तो फ्लोर स्पेस इंडेक्स कहीं एक होता है, कहीं दो होते हैं, कहीं तीन होता है, वो पचास फीसदी ज़्यादा मिलेगा।